हेलो गाइस तो कैसे हैं आप सब लोग? आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pooja soni ka volgs पर एक बार फिर से वार्मली वेलकम। आज मैं आपके लिए विटामिन सी से भरपूर समर नाइट क्रीम लेकर आई हूँ, जो आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगी, ब्राइटन करेगी, लाइटन करेगी एंड आपकी स्किन के पीएच लेवल को भी बैलेंस करेगी। और यदि आपको एक्ने के मार्क्स रह गए हैं या फिर आपको डार्क स्पॉट्स है तो ये उन्हें भी रिमूव करेगी। और यदि आपको पिगमेंटेशन हो रहे हैं तो ये उन्हें भी रिड्यूस करेगी और साथ ही साथ आपकी स्किन टोन को भी इवन करेगी। तो ये नाइट क्रीम आपके लिए बहुत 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 ही यूज़फुल होने वाली है। आप इसे प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इस क्रीम को बनाने के लिए बिल्कुल बेसिक से इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं और ये क्रीम बहुत ही जल्दी बन करके रेडी हो जाती है। तो चलिए देख लेते हैं कि अब हमें क्रीम को बनाना किस तरीके से है। तो हमारा पहला इंग्रेडिएंट है ऑरेंज के छिलके। ऑरेंज के छिलके में copper, folate, magnesium, fibre, vitamin C भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो इनमें cleansing, anti inflammatory, anti fungal, antibacterial गुण पाए जाते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत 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 ही यूजफुल होते हैं। तो अब हमें ऑरेंज के छिलकों को ग्रेटर की मदद से अच्छे तरीके से ग्रेट कर लेना है। आप चाहो तो ऑरेंज के छिलकों को पहले ही ग्रेट कर सकते हो, ऑरेंज को छीलने से पहले, या फिर आप छिलकों का वाइट पार्ट हटाकर इसे ग्राइंड भी कर सकते हो। और गाइस, छिलकों को ग्रेट करते वक्त ध्यान रखें कि आपको इनका बाहर वाला पार्ट ही ग्रेट करना है, अंदर वाला वाइट वाला पार्ट हमें यूज़ में नहीं लेना है। तो अब मैंने ऑरेंज के छिलकों को अच्छे तरीके से ग्रेट कर लिया है। तो अब हमें इसे स्ट्रेनर की मदद से स्ट्रेन कर लेना है ताकि जो इसका रस है वो हमें मिल जाए। तो अब मैंने इसे अच्छे तरीके से स्ट्रेन कर लिया है और अब हमें ऑरेंज के छिलकों का जो जूस है वो मिल चुका है। तो इसके बाद हमें करना ये है कि एक खाली बाउल लेना है और एक कॉटन क्लॉथ का छोटा टुकड़ा लेना है। ये इतना पतला होना चाहिए कि आप इससे योगर्ट को अच्छे तरीके से छान सको। तो अब इसमें वन से two tablespoon yogurt add कर देना है और अब कपड़े के चारों किनारों को उठाना है और इसे दबाते हुए इसका जो एक्स्ट्रा पानी है इसे हमें रिमूव कर देना है ताकि हमें गाढ़ी दही, जिसे हम हंकट कहते हैं, वो मिल जाए। तो अब मैंने दही का जो एक्स्ट्रा पानी था उसे निकाल दिया है। तो अब हमारी हंकट रेडी है। तो अब हमें इस हंकट को हमने जो ऑरेंज के छिलकों का जूस बना करके रेडी किया था उसमें ऐड कर देना है और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसकी क्रीम बनकर के रेडी ना हो जाए, यानी कि ये क्रीमी फॉर्म में ना आ जाए। तो अब मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। आप देख ही सकते हो इसका टेक्सचर बिल्कुल क्रीमी सा हो गया है, यानी कि हमारी क्रीम बनकर के रेडी है। तो अब मैं इसे एक एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ ताकि इस क्रीम को हम लॉन्ग टाइम तक स्टोर करके रख सकें। तो इसके साथ ही मैं आपको इसकी सेल्फ लाइफ के बारे में बताती चलूँ। इसकी सेल्फ लाइफ है वन वीक। वन वीक तक आप इसे फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हो। वन वीक के बाद आपको इसे दोबारा से बनाना होगा। तो अब मैंने इसे एक एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर दिया है। इसके साथ ही मैं आपको बताती चलूँ कि इसे यूज़ किस तरीके से करना है। तो आपको इसे यूज़ करने से पहले अपने फेस को अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है और इसके बाद आपको थोड़ी सी क्रीम लेनी है और इसे अपने फेस पर अच्छी तरीके से अप्लाई कर लेना है। और क्रीम अप्लाई करने के बाद अपने फेस पर हल्की हल्की मसाज कर लेनी है ताकि क्रीम आपकी स्किन में अच्छी तरीके से ऑब्जॉर्व हो जाए। और जब क्रीम आपकी स्किन में अच्छी तरीके से ऑब्जॉर्व हो जाए तो इसे ओवरनाइट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो जैसा कि हमने इसमें योगर्ट ऐड किया है, योगर्ट में काफ़ी मात्रा में इलेक्ट्रिक एसिड पाया जाता है जो हमारी स्किन को लाइटन ब्राइटन बनाता है और हमारी स्किन टोन को इवन करता है। और ऑरेंज के छिलकों के बेनिफिट्स तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। तो यदि आप इस क्रीम को डेली यूज़ करेंगे तो दो से तीन दिन में ही आपको इसके फ़र्क देखने को मिलेंगे। और जैसा कि आपको पता ही है, मैं जो भी क्रीम आपको यूज़ करने के लिए सजेस्ट करती हूँ, पहले मैं खुद उसे यूज़ करती हूँ, उसके बाद ही मैं आपको इसे यूज़ करने के लिए सजेस्ट करती हूँ। ये क्रीम मुझे बहुत पसंद आई है क्योंकि इसके रिजल्ट अमेजिंग है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वापस आके इसके फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो गाइस आपको आज की वीडियो कैसी लगी? अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी जाएँ और सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ओके गाइस, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इस तरह, तब तक के लिए बाय बाय।